हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, CRPF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL की सभी शिफ्टों की ANSWER KEY जारी हो चुकी है और बहुत सारे बच्चों ने कमेंट किया है, बहुत सारे बच्चों ने पिछली वीडियो पे भी स्कोर कमेंट किए थे। तो डाटा के एनालिसिस के आधार पे हम एक नई कट ऑफ आपके लिए लेके आए हैं। बहुत ज़्यादा कम यहाँ पे कट ऑफ रहेगी। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का जो स्कोर है वो बहुत ज़्यादा घटा है। जिन बच्चों को एक्सपेक्ट था कि भैया मैं सतहत्तर अस्सी अटेम्प्ट करके आ रहा हूं, सत्तर के आसपास, पैंसठ के आसपास मेरा स्कोर रह जाएगा, वो बच्चे दोस्तों साठ पे आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, लगभग पिचासी परसेंट बच्चे ऐसे हैं जिनका स्कोर साठ या साठ से कम है दोस्तों। तो क्या नई कट ऑफ रह सकती है typing के लिए और फाइनल कट ऑफ कहां तक रह सकती है, जानते इस वीडियो में, इसलिए वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। किसी प्रकार की latest news, result, notification, PDF को पाने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दोस्तों कट ऑफ पर जाने से पहले एक छोटी information, CISF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL का स्पेशल चिराग बैच हमारा चला हुआ है। फीस अभी भी हमने दो सौ सतहत्तर ही रखी है सभी बच्चों के लिए, क्योंकि एक बच्चा मान लीजिए दो सौ सतहत्तर रुपये लेकर आ रहा है, दोबारा दूसरा बच्चा कोई मान लीजिए पाँच सौ रुपये दे रहा है उसी कोर्स के लिए, तो जायज नहीं लगा, इसलिए हमने फीस केवल एक ही फीस रखी है, दो सौ सतहत्तर रुपये। अगर आप हमारे साथ जुड़ के ऑनलाइन तैयारी करना चाहते हैं घर बैठे बेहतरीन कंटेंट के साथ, तो हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और जाके चिराग बैच को ज्वाइन कर लीजिए। आइए दोस्तों CRPF के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में केवल मैं हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के बारे में बात करूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले वैकेंसी की बात करें तो दोस्तों तेरह सौ पंद्रह, हाँ जी, बाकी की जो वैकेंसी है वो एएसआई की है, यहाँ पे केवल हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की मैं बात करूंगा। तो यहाँ पे तेरह सौ पंद्रह पोस्ट है दोस्तों हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की। बात करें दोस्तों जो फॉर्म थे चार जनवरी से इकतीस जनवरी तक, पच्चीस जनवरी लास्ट डेट थी, लेकिन जो कोर्ट ने ऑर्डर दिया तो छह दिन लास्ट डेट आपकी बढ़ा दी गई। तो बहुत सारे बच्चे इस कंफ्यूजन में थे कि क्या हमारा फॉर्म भरा जाएगा कि नहीं भरा जाएगा। फाइनली लास्ट डेट बढ़ी, इकतीस जनवरी हुई दोस्तों, और लाखों बच्चे और इस एग्जाम में शामिल हुए, यानी नंबर ऑफ कैंडिडेट थोड़ा सा बढ़े। लेकिन दोस्तों जो एग्जाम डेट थी ना वो बाईस फरवरी से ग्यारह मार्च हुई, बाईस से अट्ठाईस फरवरी थी, फिर ग्यारह मार्च तक करेगी, थोड़ा सा एक्सपेंड किया गया एग्जाम को। तो आप यहां पे देखिए दोस्तों, सबसे बड़ा फैक्टर यही है दोस्तों कि एक तो बच्चों को अचानक से नोटिफिकेशन देखने को मिला, भैया चार जनवरी को फॉर्म आया और ये पता लगा कि अगले ही महीने की बाईस तारीख से हमारा पेपर स्टार्ट है। यानी कहने का मतलब यह है कि तैयारी करने का जो टाइम है बच्चों को थोड़ा सा यहां पे क्या है, कम मिला है। दूसरी बात दोस्तों, पहले पेपर ऑफलाइन होता था, अब पेपर ऑनलाइन हुआ है, तो बहुत सारे बच्चों का ये पहला एक्सपीरियंस रहा। तीसरी बात दोस्तों कि नेगेटिव मार्किंग पहले नहीं होती थी, अब नेगेटिव मार्किंग है। चौथी बात दोस्तों, पहले अर्थमेटिक आता था मैथ में, अब की बार एडवांस भी देखने को मिला है। ट्रिग्नोमेट्री के, अलजेब्रा के सवाल हैं, ज्योमेट्री के सवाल हैं, जो बच्चों ने एक्सपेक्ट नहीं किया था।
और पांचवी और सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों, पेपर का जो लेवल है, जो पिछली भर्ती थी उससे बहुत ज्यादा टफ लेवल का ये पेपर देखने को मिला है। तो जाहिर सी बात है कट ऑफ को पिछली भर्ती के साथ कंपेयर करना कहीं से भी जायज नहीं है, क्योंकि सारे के सारे फैक्टर है ना यहाँ पे बदल चुके हैं दोस्तों। नंबर ऑफ कैंडिडेट जरूर ज्यादा है, लेकिन तैयारी का टाइम कम मिला है, एग्जाम का लेवल थोड़ा सा हार्ड है, क्वेश्चंस थोड़े से अलग प्रकार के आए हैं, और तीसरा नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे है। तो बच्चे को लगता है कि यहाँ ये मेरा क्वेश्चन सही होगा, लेकिन जो घर जाके चेक करता है तो क्वेश्चन गलत होता है। अब होता क्या है कि जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति ने अटेम्प्ट किए हैं मान लीजिए 80 क्वेश्चन, 80 में से मान लीजिए उसके 70 क्वेश्चन सही हैं और इनकरेक्ट मान लीजिए 10 हैं, तो भैया 10 की नेगेटिव मार्किंग 5 और घटा दीजिए, 4 किया तो लगभग 2.5 नंबर घटा दीजिए, तो ये बच्चा आ जाता है 68 पे। ठीक है, तो इस प्रकार की नेगेटिव मार्किंग होती है। अगर नेगेटिव मार्किंग नहीं होती तो बच्चे का स्कोर रहता 70 का 70। ठीक है, तो नेगेटिव मार्किंग का बहुत ज्यादा अफेक्ट पड़ता है दोस्तों। तो जो कट ऑफ है वो क्या रहने वाली है, ध्यान से देखिए। जो पिछली भर्ती थी दोस्तों उसमें बच्चों को 40% और 35% पे ही पास कर दिया था। तो टाइपिंग के लिए लगभग सवा दो लाख बच्चों को बुलाया गया था, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा, क्योंकि इस बार नंबर ऑफ कैंडिडेट जो एग्जाम में बैठे हैं वो बहुत ज्यादा है। अगर 40% पे, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में बताया था, 40% 35% पे अगर कट ऑफ रहती है तो भैया कम से कम 3 से 4 लाख बच्चे हो जाएंगे टाइपिंग वाले, और इतनों की टाइपिंग करवाना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि कोर्ट का ऑर्डर है कि जुलाई तक CRPF को ज्वाइनिंग भी देनी है। तो टाइपिंग प्रोसेस थोड़ा सा लंबा नहीं चलेगा, इसलिए यहां पे थोड़ा सा एक क्राइटेरिया तय होगा कि भैया जिन बच्चों के नंबर इस क्राइटेरिया में आ रहे हैं उनको टाइपिंग के लिए बुला लीजिए। तो क्या रहेगा दोस्तों, आइए जानते हैं। तो मुझे पर्सनली ऐसा लगता है दोस्तों कि जितनी वैकेंसियां 1315 हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की वैकेंसी, अगर वो 20 गुना बच्चे बुलाते हैं, यानी एक वैकेंसी के लिए 20 बच्चे, तो टाइपिंग के लिए दोस्तों 26,300, क्योंकि फिजिकल में कुछ नहीं है, हाइट चेस्ट वेट है, उसमें ज्यादा रिजेक्ट बच्चे नहीं होंगे, तो टाइपिंग ही इंपॉर्टेंट होती है। CRPF की सबसे हार्ड टाइपिंग होती है। तो भैया 20 गुना के हिसाब से 26,300 बनते हैं, और अगर वो 25 गुना बनाते हैं, मान लीजिए एक वैकेंसी में 25 बच्चे बुलाते हैं, भैया उनको लगता है कि हाँ टाइपिंग में बच्चे ज़्यादा फेल हो जाएंगे, क्योंकि टाइपिंग भी बहुत जल्दी होने वाली है। अभी आप में से बहुत सारे बच्चे टाइपिंग लगे भी नहीं होंगे, क्योंकि उनको कंफ्यूजन है कि मेरी टाइपिंग आएगी कि नहीं आएगी, मैं तैयारी करूं कि नहीं हूं, मेरा फाइनल होगा कि नहीं होगा, टाइपिंग करूंगा फिर फाइनल नहीं होगा। तो बहुत सारे बच्चे क्या है ना कंफ्यूज, अभी भी टाइपिंग करी नहीं है बहुत सारे बच्चों ने, ठीक है। तो अगर वो 25 गुना बच्चे बुलाते हैं तो 32,875, और दोस्तों अगर वो मान लीजिए 30 गुना भी बच्चे बुलाते हैं तो लगभग लगभग दोस्तों 40,000 के आसपास बच्चे वो पास करेंगे। यानी अगर वो 30 गुना भी बच्चे बुला, बुलाते हैं ना दोस्तों, तो लगभग लगभग दोस्तों 40,000 बच्चे ही रिटर्न एग्जाम को पास करेंगे। अब एक छोटा सा फैक्टर मैं बताऊंगा, एक अलग वैकेंसी का है, लेकिन थोड़ी सी बात मैं आपको बताना चाहूंगा।
दिल्ली पुलिस कांस्टेबल 2020, हाँ जी, same online paper, same SSC ने कंडक्ट करवाया। इस बार भी जो टीसीएस ही पैटर्न पे एग्जाम पेपर आया है CRPF का, उसमें भी पेपर का लेवल ऐसा ही था कि वो भी बहुत ज़्यादा टफ लग रहा था बच्चों को। पेपर लीक भी हुआ, लेकिन बच्चों को लग रहा था कि यार कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई जाएगी। लेकिन दोस्तों मैं बताना चाहूंगा, जर्नल की कट ऑफ इकसठ पे लग गई थी उस टाइम विद नॉर्मलाइजेशन, यानी इकसठ नंबर में नॉर्मलाइजेशन जुड़ के आया था। तो आप ये मान के चलिए कि उस टाइम मान लीजिए जनरल कैटेगरी के बच्चे के अगर मान लीजिए छप्पन नंबर रहे होंगे, पचपन छप्पन के आसपास रो स्कोर, तो उस बच्चे ने रिटन एग्जाम पास कर लिया था। और फाइनल कट ऑफ दोस्तों सत्तर के आसपास रही, यानी इकसठ पे प्री लगा फिजिकल के लिए और सत्तर पे फाइनल लग गई, सत्तर इकहत्तर के आसपास, तो नौ दस नंबर का फर्क आया विद नॉर्मलाइजेशन। ठीक है, तो वैसा ही इसमें है दोस्तों, पेपर का जो लेवल है ना, कहीं से भी आसान नहीं था। ठीक है, जो पेपर देता है उसको एक्चुअल में पता लगता है कि भैया हाँ, और एग्जाम जो एनालिसिस है उन्हीं के आधार पे होता है। ठीक है, यहां हम बाहर बैठे ही कह सकते हैं जी हाँ पेपर इजी टू मॉडरेट आया होगा, लेकिन पेपर बहुत ज्यादा कैलकुलेटिव था। रीजनिंग में भी पजल थी, सिटिंग अरेंजमेंट के सवाल थे, नॉन वर्बल के सवाल थे, जिसमें आकृतियों को मैच करने में टाइम लग रहा था, तो टाइम कंज्यूम तो था ही था, कैलकुलेटिव भी था। मैथ में भी दोस्तों बहुत सारे सवाल अप्रोक्स वैल्यू पे निकल रहे थे, डायरेक्ट कैलकुलेशन नहीं निकल रही थी, बहुत सारी कैलकुलेशन पॉइंटों में जा रही थी, तो बच्चों को टाइम लग रहा था, सवाल आसान लग रहा था लेकिन टाइम लग रहा था, तो एवरेज अटेम्प्ट भी कम हुआ। ठीक है, और नेगेटिव मार्किंग होने की वजह से जो फाइनल स्कोर है वो भी बच्चों का कम हुआ है। दोस्तों बहुत सारे बच्चे मेरे पास कमेंट कर रहे हैं, बहुत सारे बच्चों ने पिछली वीडियो में डाटा दिया है कि हमारा तो इतना स्कोर है, इतना स्कोर, उस डाटा के आधार पर मैं बता रहा हूं दोस्तों, लगभग पिचासी प्रतिशत बच्चों का जो स्कोर है ना दोस्तों साठ नंबर से कम है। केवल पंद्रह परसेंट के आसपास बच्चे ऐसे हैं जिनका साठ से ऊपर होगा, किसी का पैंसठ, छियासठ, सत्तर। ठीक है, तो कहने का मतलब है कि अगर टोटल कैंडिडेट्स में निकालें तो लगभग दस से बारह हजार बच्चे ऐसे होंगे जिनका स्कोर साठ से ज्यादा रहेगा, लेकिन कट ऑफ उतनी नहीं रहेगी। कट ऑफ तो भैया बहुत ज्यादा डाउन रहने वाली है। और कट ऑफ मेरे अकॉर्डिंग क्या रह सकती है दोस्तों, हो सकता है कि इसमें दो चार नंबर का ऊपर नीचे, नीचे तो नहीं जाएगी, इससे ऊपर ही हो सकती है, और ऊपर भी बहुत ज्यादा नहीं जाएगी दोस्तों। मैं आपको यहाँ पे कट ऑफ बता रहा हूं दोस्तों, रो स्कोर यहाँ पे ध्यान रखेंगे, रो स्कोर मैं बता रहा हूं, ठीक है, रो स्कोर के आधार पर मैं कट ऑफ बता रहा हूं, नॉर्मलाइजेशन में जुड़ेगा तो ये स्कोर आपका, जैसे मान लीजिए जनरल कैटेगरी में पचास नंबर में बता रहा हूं, तो नॉर्मलाइजेशन के बाद ये पचपन से अट्ठावन तक भी जा सकता है। ठीक है, तो मैं आपको ये बता रहा हूं कि अभी आंसर की आपने चेक कर ली होगी, अपना स्कोर भी चेक कर लिया होगा, कितने सही कितने गलत, कैलकुलेटिव करके एक फाइनल स्कोर आपका निकला होगा, किसी का सैंतालीस किसी का बावन, तो उस स्कोर को देखते हुए ये कट ऑफ मैं बता रहा हूं विदाउट नॉर्मलाइजेशन। ठीक है, देखिए दोस्तों, अगर मैं बात करूं दोस्तों स्किल टेस्ट के लिए, टाइपिंग के लिए, तो जनरल कैटेगरी में जिस बच्चे के 50 से तिरपन नंबर बन रहे हैं अभी, तो वो टाइपिंग श्योर शॉट तैयारी कर सकता है, क्योंकि बाद में ऐसा लगेगा कि यार नंबर भी आ गया, अब टाइपिंग भी नहीं कर पाया, ठीक है। तो इस चीज से बचने के लिए टाइपिंग में लग जाइए दोस्तों, ठीक है। अगर मैं बात करूं ओबीसी मेल फीमेल की, दोनों की कट ऑफ यही रहेगी दोस्तों, अलग-अलग नहीं लगेगी, ठीक है। तो मेल फीमेल दोनों की कट ऑफ यही है, कंबाइन लगेगी। जो बच्चा इस स्कोर के अंदर आएगा वो चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, सभी पास हो जाएंगे। ओबीसी कैटेगरी की बात करूं, 48 से 50 नंबर अगर आपका अभी स्कोर बन रहा है, टाइपिंग में लग जाइए दोस्तों। आपके दिमाग में ऐसा चल रहा होगा यार बहुत सारे बच्चों होंगे जिनके 50 से प्लस ज्यादा नंबर होंगे, नहीं दोस्तों, केवल बहम है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होते हैं, लाखों बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने अपनी आंसर की नहीं चेक की होगी। बहुत सारे बच्चों को लगता है कि हाँ यार मेरा इतना स्कोर सही होगा, 70 के आसपास तो मेरा स्कोर होगा ही होगा, वो चेक ही नहीं करता, हवा में रहता है। जब एक्चुअल में चेक करता है तो पता लगता है कि 50 भी नहीं स्कोर है, ठीक है। तो जो एक्चुअल में चेक करते हैं उनको पता है कि हाँ रियल स्कोर ये है, ठीक है। और एक्चुअल कंपटीशन ना लाख डेढ़ लाख बच्चों के बीच में रहता है, बाकी तो भीड़ होती है, किसी भी एग्जाम में देख लीजिए, ठीक है दोस्तों। तो डरना नहीं है, कट ऑफ लगभग इतनी ही रहेगी दोस्तों, इससे एक दो नंबर का आगे पीछे हो सकता है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इतना ही रह सकती है, ठीक है। जिस प्रकार का पेपर का लेवल था और जिस प्रकार से एग्जाम हुआ है, जितनी जल्दी तरीके से एग्जाम करवाया गया है, तो ना तो तैयारी हुई और एग्जाम का लेवल भी, और बहुत सारे क्वेश्चन तो मैथ में से थे जो एडवांस से थे, रीजनिंग में पजल से क्वेश्चन दे रखे थे, सिटिंग अरेंजमेंट से क्वेश्चन थे, ठीक है। तो वो एक फैक्टर बन जाता है दोस्तों। एडब्ल्यूएस कैटेगरी 47 से 50 नंबर, एससी 43 से 46 और एसटी में जिस बच्चे के 48 से 40 नंबर हैं दोस्तों, 38 से 40, वो बच्चा टाइपिंग की तैयारी में लग जाइए दोस्तों, क्योंकि टाइपिंग के लिए आपको बहुत कम समय मिलेगा। बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो पहली बार इस एग्जाम में बैठेंगे, मिनिस्ट्रियल में पहली बार किसी टाइपिंग वाली जॉब को, अ, फाइट करेंगे, तो उनके लिए एक डिफिकल्ट टास्क हो जाएगा टाइपिंग। तो टाइपिंग लग जाइए अगर आपका इतना स्कोर है। अब बहुत सारे बच्चों के दिमाग में होगा यार फाइनल नहीं हुआ तो, तो कोई बड़ी बात नहीं है, आपको टाइपिंग देंगे, एक्सपीरियंस मिलेगा, ये भी पता लगेगा किस प्रकार की टाइपिंग होती है, क्या इस टाइपिंग को आप पास कर पाएंगे। किसी और मिनिस्ट्रियल जॉब की मान लीजिए निकलती है किसी और फोर्स में, तो एक एक्सपीरियंस आपको मिलेगा दोस्तों कि हाँ एक्चुअल में जब एग्जाम में जाते हैं टाइपिंग देने के लिए तो किस प्रकार टाइपिंग करवाई जाती है, क्या-क्या कमियां हो सकती हैं, किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, तो सारे एक एक्सपीरियंस मिलता है दोस्तों। तो मेरे ख्याल से जिनका स्कोर इतना बन रहा है ना, टाइपिंग की तैयारी लग जाइए दोस्तों, ठीक है। अगर सक्सेस हुए तो नौकरी मिलेगी और सक्सेस नहीं हुए तो एक बेहतरीन आपको एक्सपीरियंस मिलेगा दोस्तों। और इतने पे मुझे लगता है कि टाइपिंग आ जाएगी, इससे ज्यादा कट ऑफ नहीं जाएगी टाइपिंग के लिए, कम ही रहेगी, इतनी ही रहेगी दोस्तों रोज स्कोर के अकॉर्डिंग। फाइनल दोस्तों ये रह सकती है, यानी, अ, स्किल टेस्ट के बाद टाइप फिजिकल भी होगा तो कुछ एक दो परसेंट बच्चे टाइप फिजिकल में निकलेंगे, ज़्यादा नहीं निकलेंगे, ठीक है। तो वही फिजिकल मतलब वही कंपटीशन आ जाता है कि एक पोस्ट पे लगभग 12 से 13 गुना तो रहेंगे ही रहेंगे फाइनल के लिए बच्चे, ठीक है। यानी अगर 25 बच्चे 30 बच्चे टाइपिंग के लिए बुला रहे हैं तो 30 में मान लीजिए 15 फेल हो सकते हैं, दस के आसपास तो पास रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है। तो फाइनल कट ऑफ में ज़्यादा इजाफा नहीं होगा कि भैया 10 नंबर 12 नंबर का हो गया, लगभग 60 से तिरसठ नंबर अगर आपका बन रहा है और ओबीसी में पचपन से अट्ठावन, एडब्ल्यूएस में 50 से तिरपन, ये मैंने आपको कट ऑफ बता दी। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, चाहें तो लिख लीजिए कहीं कि हाँ इतना स्कोर सर ने बताया था, टाइपिंग तो इतने पे ही आ जाएगी। फाइनल तो डिपेंड करता है कि भैया टाइपिंग पास करने वाले बच्चे के स्कोर कितना है, उस पर डिपेंड करेगा। तो फाइनल अभी बताना तो मेरे ख्याल से जल्दबाजी है, लेकिन एक अंदाजा अगर लगाएं कि भैया कितना बढ़ सकता है प्री से, तो लगभग पांच से सात नंबर का इजाफा हो सकता है। तो ये कट ऑफ लगभग इतनी रह सकती है दोस्तों जनरल की, ओबीसी की पचपन से अट्ठावन, ठीक है। तो उम्मीद करूंगा आपका अगर इस स्कोर क्राइटेरिया में नंबर बन रहे हैं रो स्कोर, तो आपको डेफिनेटली टाइपिंग की तैयारी करनी चाहिए और एक एक्सपीरियंस भी लेना चाहिए दोस्तों। और ये कोई मैं वैसे नहीं बना रहा कि आपको खुश करने के लिए हाँ टाइपिंग कर लो, मैं ये कह रहा हूँ कि फाइनल अगर आपका स्कोर इतना बन रहा है रो स्कोर में तो डेफिनेटली सिलेक्शन होने के यहाँ पे डेफिनेटली चांस है दोस्तों। क्योंकि टाइपिंग में जिस बच्चे ने पढ़ाई पे फोकस किया ना, टाइपिंग बिल्कुल नहीं की है, और एक महीने में टाइपिंग टाइपिंग ना होती भाई। बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनका स्कोर अभी मान लीजिए पैंसठ होगा, टाइपिंग नहीं की अभी, कभी नहीं की उसने जिंदगी में, अब वो टाइपिंग करेगा तो भैया एक महीना तो टाइपिंग की बेसिक सीखने में जाता है, ठीक है, तो टाइपिंग में फेल हो जाएगा। तो वही एक एवरेज बच्चा निकल के आता है, थोड़ा सा पढ़ाई में, थोड़ा सा टाइपिंग में, फिजिकल भी जिसका फिट हो, हाइट भी हो, चेस्ट भी हो, वेट भी बढ़िया हो, मेडिकल भी फिट हो, आंखें भी ठीक हो, हाथ पैर भी ठीक हो, वही बच्चा फाइनल सिलेक्शन लेके आ जाता है दोस्तों। तो उसके अकॉर्डिंग और उस एनालिसिस को देखें तो लगभग इतना ही फाइनल कट ऑफ मेरे अकॉर्डिंग बन रहा है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग 100 नंबर का पेपर सारा ही था, तो अगर 100 में से 75 पे कट ऑफ अगर ये लगती है CRPF की टफ पेपर की, तो मुझे नहीं लगता कि वो मतलब टफ पेपर रहा होगा। तो पेपर के अकॉर्डिंग देखने पे यही कट ऑफ मुझे नजर आ रही है। तो उम्मीद करूंगा कि आपको ये एनालिसिस पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आपका क्या फीडबैक है कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।